हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं दोपईया और कारे साइलेंसर में पानी घुसने से बन पड़ गई पानी के निकासी के इंतिजार में एक एंबुलेंस भी खड़ी दिखाई दी कोई अन्य वेकल्पिक रास्ता ना होने से छोटे वाहन चालक काफी परेशान दिखे इधर इस बारश से रनकपुर बांध में जलस्तर तेजी से बढ़ता जा रहा है जलस अंसाधन विभाग द्वारा शेत्र के काना बांध पर सरवाधिक 7 mm बारश दर्ज की गई है जबकि रनकपुर बांध पर 55 mm और मुठाडा बांध पर 51 mm बारश दर्ज की गई विभाग के A.E.N. तराराम गहलोट के मताबिक ये आंकडा गुरुवार सुबा बीते 24 घंटे हुई कुल बारश का है देसुरी तैसील मुख्याले पर ये बारश 38 mm बारश दर्ज की गई शेत्र में बुद्वार को 4 बजे जोरदार बारश हुई थी गहलोट ने बताया कि कल हुई बारश से सादली के रनकपुर बांध से जलस्तर में अप्रात्याशित बढ़ोत्री हुई है 62.70 की कुल भराव शमता वाले इस बांध में 32 फीट जलस्तर था लेकिन आज बांध का जलस्तर बढ़कर 37 फीट हो गया है बांध में 5 फीट पानी बढ़ा है सादली से जावरुप टीवी के रिपोर्ट